ऐसा ऑयल शेयर करने वाली हूँ जो आपके बालों को नेचुरली काला बनाता है। साथ ही साथ ये जो ऑयल है आपके बालों को समय से पहले सफ़ेद तो नहीं होने देता, उसके साथ साथ आपके बालों को लंबे समय तक काला बना के रखता है। तो अगर आप कोई ऐसा ऑयल ढूंढ रहे हैं जो आपके बालों को लंबे समय तक काला बना के रखे तो ये ऑयल सबसे अच्छा है। मैं आप लोगों के साथ henna Oil शेयर करने वाली हूँ जो प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग की समस्या को खत्म करके आपके बालों को काला बनाने का काम करता है। बहुत सारे लोग अक्सर मुझसे कमेंट सेक्शन में ये पूछते रहते हैं कि कौन सा ऑयल सबसे अच्छा होता है बालों को रिग्रो करने के लिए, कौन सा ऑयल सबसे अच्छा होता है बालों को काला बनाने के लिए, कौन सा ऑयल अच्छा होता है हेयर ग्रोथ के लिए जो हमारे बालों को लंबा बनाए। तो देखिए, जैसे हर चीज सबको सूट नहीं करती, उसी तरीके से हर ऑयल सबको सूट नहीं करता क्योंकि सबके बाल अलग-अलग होते हैं। बेसिकली हमारे बालों का जो टाइप होता है बहुत ही अलग-अलग होता है। अगर मैं पोरोसिटी की बात करूं तो तीन तरीके की पोरोसिटी होती है। अब पोरोसिटी का मतलब अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं, देखिए हमारे बालों में एक कैपेसिटी होती है जो मॉइस्चर को और ऑयल को एब्जॉर्ब करती है। तो वो कैपेसिटी कैसी है आपके बालों की, आपके बाल किस तरीके से ऑयल को, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करते हैं, उसी को बोलते हैं पोरोसिटी। अगर आपके बाल बहुत जल्दी ऑयल को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और बहुत जल्दी ऑयल लॉस भी हो जाता है आपके बालों से, तो उसको बोलते हैं हाई पोरोसिटी। क्योंकि हाई पोरोसिटी में क्या होता है कि जो बालों के क्यूटिकल्स होते हैं बहुत दूर दूर होते हैं और ओपन होते हैं, तो इसीलिए जो हाई पोरोसिटी के बाल होते हैं उनमें हर तरीके का ऑयल सूट करता है। लेकिन उनके लिए बेस्ट होता है सीलिंग ऑयल, जो आपके हेयर क्यूटिकल को सील कर दे और उनमें से ऑयल का या फिर मॉइस्चर जो है वो निकले ना। जो लो पोरोसिटी के बाल होते हैं उनके बालों का जो क्यूटिकल होता है एकदम टाइटली पैक्ड होता है, एकदम एक दूसरे के क्लोज होता है, तो उनमें अगर आप थोड़ा सा भी Thick ऑयल लगाएंगे तो उनमें जाएगा ही नहीं। मीडियम पोरोसिटी के बाल सबसे अच्छे होते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है, यूजफुल लगती है, तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। नमस्कार, मैं हूं गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। इस तरीके की बहुत सारी वीडियो देखने में अगर आपको इंटरेस्ट है तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो जाए। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं।
इस ऑयल को बनाने के लिए सबसे पहले आपको स्टील का एक बर्तन ले लेना है। अब इसमें जो सबसे पहली चीज़ हम लोग डालेंगे वो है हिना। मैंने यहाँ पे चार चम्मच के बराबर हिना ले लिया है, हिना पाउडर लिया है हंड्रेड परसेंट प्योर फॉर्म में। हिना हमारे बालों को काला बनाने में बहुत अच्छी होती है। ये प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग को ट्रीट करती है, रिड्यूस करती है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारा टैनिन पाया जाता है जो कि हमारे बालों का नेचुरल कलर को इन्हांस करता है, मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करता है। इसके अंदर विटामिन ई, एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो हमारे बालों को ग्रो होने में हेल्प करता है।
इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल, एंटीफंगल प्रॉपर्टी भी होती है जो कि डैंड्रफ को ख़त्म करने में कमाल की होती है। अब जो अगला इंग्रेडिएंट है एक बहुत पावरफुल आयुर्वेदिक हर्ब है और ये है भृंगराज। भृंगराज हमारे बालों की सारी समस्याओं को ख़त्म करने का काम करता है, इसीलिए आयुर्वेदा में इसे केश राज बोलते हैं, यानी कि आपके बालों का ये राजा होता है, बालों की हर समस्या को सुलझाने का काम करता है। Premature hair greying को ट्रीट करने में भृंगराज बहुत ही अच्छा होता है। बालों को लंबे समय तक नेचुरली काला बना के रखता है, जल्दी सफ़ेद नहीं होने देता, क्योंकि हमारे बालों का पिगमेंट लॉस भी ये रोकता है और हेयर फॉलिकल में मौजूद पिगमेंट सेल्स को एक्टिवेट भी करता है, जिससे कि मेलानिन अच्छा खासा बनने लगता है और हमारे बाल लंबे समय तक काले बने रहते हैं, जल्दी सफ़ेद नहीं होते। बालों को रिग्रो करने में भृंगराज बहुत अच्छा होता है। अब जो अगला इंग्रेडिएंट है ये है गुड़हल के फूल का पाउडर, ये है हिबिस्कस पाउडर। हिबिस्कस पाउडर के अंदर नेचुरल हेयर डाइंग प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं जो हमारे बालों को डार्क करने का काम करता है, काला बनाने का काम करता है। इसके अंदर बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट भी होता है जो कि प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग को ट्रीट करता है। साथ ही साथ इसके अंदर इसेंशियल अमीनो एसिड्स होते हैं जो हमारे बालों को रिग्रो करने में, ग्रो करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। आपको यहाँ पे दो चम्मच के बराबर भृंगराज, दो चम्मच के बराबर गुड़हल का फूल यानी हिबिस्कस पाउडर ऐड करना है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट बहुत इंपॉर्टेंट है और ये है आंवला पाउडर। यहाँ पे आपको सारी चीज़ों को ड्राई फॉर्म में या फिर पाउडर फॉर्म में ही यूज़ करना है। आंवला आपके बालों का पिगमेंट लॉस रोक देता है, बालों का जो पिगमेंट होता है उसको एक तरीके से प्रिजर्व कर देता है, जिससे कि आपके बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते, लंबे समय तक काले बने रहते हैं। Premature hair greying को ट्रीट करने में आंवला बहुत अच्छा होता है। आयुर्वेदा में इसे दिव्य औषधि बोला गया है। आंवला को लगाने के साथ साथ आपको कंज्यूम भी करना है। बेहतर होगा कि आप त्रिफला पाउडर डेली एक चम्मच के बराबर कंज्यूम करिए। अब यहाँ पे जो अगला इंग्रेडिएंट है ये है फेनुग्रीक सीड का पाउडर। फेनुग्रीक सीड बहुत अच्छी होती है हमारे बालों के लिए। इसके अंदर बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल्स पाए जाते हैं। साथ ही साथ इसके अंदर बहुत सारा प्रोटीन पाया जाता है। प्रोटीन ही होता है हमारा बाल, कुछ और नहीं होता। केराटिन प्रोटीन ही होता है हमारा बाल। तो ये हेयर फॉर्मेशन में हेल्प करता है, जिससे कि हमारे बाल रिग्रो भी करते हैं, मजबूत भी बने रहते हैं, जल्दी हमारे बालों का ब्रेकेज नहीं होता, जिससे कि हमारे बालों की लंबाई भी इंक्रीज होती है। विटामिन ई, एंटीऑक्सीडेंट इसके अंदर भर भर के पाया जाता है, जो कि समय से पहले हमारे बालों को सफ़ेद नहीं होने देता, हमारे बालों को काला बना के रखता है। तो ये सारे ही चीज़ें आपको यूज़ करनी है। एक चम्मच के बराबर या फिर दो चम्मच के बराबर फेनुग्रीक सीड ऐड करिएगा, ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना इसे। अब जो अगला इंग्रेडिएंट है ये टोटली ऑप्शनल है, आपकी मर्जी, आप इसे यूज़ करना चाहें तो यूज़ करें, अदरवाइज स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन ये हमारे बालों के को रिग्रो करने में स्पेशली बहुत अच्छा होता है। और ये है रोज़मेरी हर्ब।
रोज़मेरी हर्ब हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, इसीलिए मैं रोज़मेरी हर्ब यहाँ पे दो चम्मच के बराबर ऐड कर ले रही हूँ। मैं आपको भी बोलूँगी कि अगर आप अपने बालों को लंबा, घना, मजबूत बनाना चाहते हैं, स्पेशली बालों को रिग्रो करना चाहते हैं, तो रोज़मेरी हर्ब आपको ख़रीद लेना चाहिए। रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल और रोज़मेरी हर्ब, ये दो चीज़ तो आप रखिए ही। अब यहाँ पे बारी आती है ऑयल की। मैं यहाँ पे Kalonji Oil यूज़ कर रही हूँ। Kalonji Oil हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। Kalonji Oil हमारे बालों को स्पेशली काला बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, क्योंकि इसके अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो हमारे बालों को काला बनाती हैं। मतलब इसके अंदर ऐसे एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं जिनके अंदर हेयर डार्कनिंग प्रॉपर्टी होती है, जो हमारे हेयर फॉलिकल में मौजूद पिगमेंट सेल्स में मेलानिन को बनाने में हेल्प करते हैं। इसीलिए Kalonji Oil मैं ले रही हूँ। आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं, हंड्रेड परसेंट प्योर फॉर्म में होना चाहिए, कुकिंग ऑयल होना चाहिए वो, मतलब कि जो ऑयल आप खा सकते हैं उसी को यहाँ पे इस्तेमाल करना है। खुशबू वाला कोई भी ऑयल जो मार्केट से स्पेशली हेयर के लिए आता है वो आपको यूज़ नहीं करना है, क्योंकि उसमें बहुत सारे केमिकल्स भी होते हैं। इसीलिए हंड्रेड परसेंट प्योर ऑयल आपको यूज़ करना है। सर, सरसों का तेल, नारियल का तेल, तिल का तेल, जैतून का तेल, कोई भी तेल आप यूज़ कर सकते हैं जो कि हंड्रेड परसेंट प्योर फॉर्म में हो। अगर आप कैस्टर ऑयल यूज़ कर रहे हैं तो उसके साथ कोई कैरियर ऑयल ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि कैस्टर ऑयल बहुत Thick होता है और उतना Thick ऑयल आपके बालों के लिए अच्छा नहीं होता है। इसीलिए कैस्टर ऑयल को किसी ऑयल के साथ कंबाइन करके आपको यूज़ करना चाहिए, जैसे कि कोकोनट ऑयल के साथ, ऑलिव ऑयल के साथ, कोई भी ऑयल कैरियर ऑयल होना चाहिए उसके साथ, तभी आप कैस्टर ऑयल यूज़ करिएगा। ठीक है, अभी देख सकते हैं सारी चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया। इसको गर्म पानी में मैंने रखा था ताकि सारे इंग्रेडिएंट अच्छे से एक्टिवेट हो जाएं। अब इसे इन्फ्यूज़ करने के लिए कम से कम मैं दस दिन के लिए छोड़ दूंगी। दस दिन के बाद ही मैं इसे यूज़ करना शुरू करूंगी अपने बालों में। और याद रखिएगा, इसमें हीना का कलर नहीं आने वाला, तो इसका इमीडिएट रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा। ऐसा नहीं कि हीना की डाई की तरह ये काम करने वाला है। और आगे जो चीज़ मैं बताने वाली हूँ थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, ठीक है।
लेकिन देखिए, ऑयल्स के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं बहुत बड़े-बड़े होते हैं और हमारे बालों का जो क्यूटिकल होता है वो इतना बड़ा नहीं होता। इसीलिए अगर आप सही तरीके से ऑयलिंग नहीं करते अपने बालों में तो कोई भी ऑयल आप लगा लीजिए उसका कोई खास मतलब नहीं होता। इसीलिए इस वीडियो में सही तरीका क्या होता है ऑयल को लगाने का, जिससे कि आपके बालों को पूरा का पूरा फायदा मिले उस ऑयल का, वो भी मैं दिखाऊंगी। तो इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा।
तो अब मैं आपको ऑयल को लगाने का सही तरीका बताने वाली हूँ। देखिए दस दिन हो गए हैं, ये जो ऑयल है अच्छे से इन्फ्यूज़ हो चुका है। अब हमें क्या करना है, इसे लगाने से पहले डबल बॉइलिंग मेथड की हेल्प से इसे गर्म कर लेना है। इसे डायरेक्टली आपको फ्लेम पे नहीं रखना है इसे, लेकिन गुनगुना गर्म करके ही अपने बालों में लगाना है। अब आपको पता है गुनगुना गर्म इसे क्यों करना होता है? गुनगुना गर्म आपको इसलिए करना होता है ताकि इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं ना, गर्मी की वजह से ब्रेक हो जाएं। इसके मॉलिक्यूल्स बहुत बड़े-बड़े होते हैं जो कि हमारे हेयर क्यूटिकल के अंदर आसानी से पेनिट्रेट नहीं करते, ना ही हेयर फॉलिकल में प्रवेश करते हैं। इसीलिए हमें इसको गुनगुना गर्म करके इसके मॉलिक्यूल्स को ब्रेक कर लेना है। तो इस तरीके से मैंने स्टील का एक बर्तन लिया है, इसमें एकदम गर्म पानी डाला है, इसी में पूरे बॉटल के साथ ही मैंने रख दिया।
बॉटल वाला जो ऑयल है अच्छे से गर्म हो चुका है। अब मुझे जितना ऑयल अपने बालों में लगाना है उसको स्ट्रेन कर लूँगी मैं, ताकि ऑयल ही निकले। बहुत सारे पार्टिकल्स रहेंगे तो लगाने में दिक्कत होगी ना, इसीलिए। और मैंने इसको स्ट्रेन करके नहीं रखा हुआ है अभी, जितना मुझे लगाना है बस मैंने उतना ही स्ट्रेन किया, बाकी जो चीज़ें बची थी उसको वापस से उसी में डाल दिया बॉटल के अंदर, ताकि इन्फ्यूजन का प्रोसेस जो है वो होता ही रहे आराम से, और जो ऑयल है दिन ब दिन और कॉन्सेंट्रेट और इफ़ेक्टिव होता जाए। तो अभी आप देख सकते हैं हमारा ऑयल मैंने कटोरी में एक निकाल लिया है। अब इसको मैंने गर्म पानी के अंदर रखा है ताकि अच्छे से ये गर्म हो जाए। अब ऑयल को लगाने से पहले हमें अपनी स्कैल्प को तैयार करना होगा। स्कैल्प को तैयार करने के लिए इस तरीके का मसाजर लिया है मैंने, मसाज ब्रश लिया है और इससे अच्छे से पूरे स्कैल्प की मैं मसाज करूंगी। तो ऑयल लगाने से पहले एक बात का और ख्याल रखना है आपको कि आपकी स्कैल्प और आपके बाल पूरी तरीके से क्लीन होने चाहिए। कई बार लोग सोचते हैं ना कि ऑयल लगाने के बाद हेयर वॉश ही तो करना है, चलो गंदे बालों में ऑयल लगा लेते हैं। तो ऐसा आप अगर सोचते हैं तो फिर आप वैसा करेंगे भी, फिर करेंगे तो फिर आपका हेयर लॉस होगा, क्योंकि अगर आपके स्कैल्प में धूल है, मिट्टी है, गंदगी है, बहुत सारे डेड स्किन सेल्स हैं, तो उससे क्या होता है कि आपके जो हेयर फॉलिकल्स हैं क्लॉग हो जाते हैं। जब आप उसके बाद ऑयल लगाते हैं ना, गंदगी में ऑयल लगाते हैं, तो आपके हेयर फॉलिकल्स क्लॉग हो जाते हैं, फिर आपको बहुत ज़्यादा हेयर लॉस होता है। इसीलिए साफ़ सुथरे बालों में ही आपको ऑयलिंग करनी चाहिए। ऑयलिंग करने से पहले ऑयल को गुनगुना गर्म कर लीजिए, फिर मसाजर लीजिए इस तरीके का और अच्छे से पूरे स्कैल्प में मसाज करिए। जब आप मसाज करेंगे तो आप नोटिस करेंगे कि आपकी स्कैल्प में ब्लड फ्लो बहुत अच्छे से हो गया है, उससे आपका हेयर ग्रोथ भी प्रमोट होता है। इस तरीके से मसाज करने के बाद जब आप ऑयलिंग करते हैं तो वो जो ऑयल होता है तुरंत आपके स्कैल्प में एब्जॉर्ब हो जाता है। जो आपके हेयर फॉलिकल्स हैं उनको तुरंत ये ऑयल मिल जाता है। हेयर फॉलिकल नरिश होना शुरू हो जाते हैं। आपके हेयर फॉलिकल्स को ऑयल में मौजूद सारे न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं तुरंत। इससे क्या होता है कि आपके हेयर फॉलिकल नरिश होते हैं, उनमें जो पिगमेंट सेल्स हैं वो एक्टिवेट होती हैं, अच्छे से अपना काम करना शुरू करती हैं और आपके बाल लंबे घने मजबूत होते हैं। तो इस तरीके से ही आपको ऑयलिंग करना चाहिए। और ऑयल के जो पार्टिकल्स हैं ऑलरेडी ब्रेक हो गए हैं क्योंकि ऑयल को हमने गुनगुना गर्म करके लगाया है, तो इससे वो आसानी से आपके हेयर फॉलिकल में, हेयर क्यूटिकल में पेनिट्रेट भी कर जाते हैं। अब देखिए, गुनगुना गर्म तेल लगाने का एक और फ़ायदा होता है, वो ये फ़ायदा होता है कि आपके स्कैल्प में ब्लड फ्लो बूस्ट होता है। जब आप गुनगुना गर्म तेल लगाएंगे अपने स्कैल्प में ना, तो आप तुरंत नोटिस करेंगे कि आपकी स्कैल्प में ब्लड फ्लो अच्छे से हो रहा है। तो उससे आपके हेयर फॉलिकल को न्यूट्रिएंट ऑक्सीजन भी मिलता है, जिससे कि हेयर ग्रोथ प्रमोट होता है। अभी देखिए, मैंने पूरे स्कैल्प में, पूरे बालों की लेंथ में अच्छे से ऑयल लगा लिया है। गुनगुना पानी लिया है मैंने, इसमें इस तरीके का माइक्रोफाइबर का टर्बन टॉवल है, इसको मैंने डिप किया। टॉवल भी आप कर सकते हैं डिप अगर आपके पास टर्बन टॉवल नहीं है तो। बाकी सारी चीज़ों का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां जाके सारी चीज़ों को चेक भी कर सकते हैं, रिव्यू पढ़ लीजिएगा, उसके बाद उस चीज़ को आप खरीदना चाहें तो खरीद सकते हैं। अभी देखिए, इसको अच्छे से मैं पूरे स्कैल्प में इस तरीके से पूरे बालों में और स्कैल्प में अच्छे से रैप कर लूँगी। जैसे मैं अभी रैप कर रही हूँ ना, इसी तरीके से आपको रैप करना है।
उसके बाद ऊपर से एक Thick तौलिया रख लीजिएगा ताकि जो गर्मी है, स्टीम है, वो अच्छे से आपके बालों में लगे। इसे 10 मिनट के लिए आप, आपको अपने स्कैल्प में रखना है, बालों में रखना है। उसके बाद निकाल दीजिए। फिर नेचुरल शैम्पू से आपको हेयर वॉश करना है। अगर आप बेहतर रिजल्ट चाहते हैं तो, अगर आप चाहते हैं कि आपके बाल जल्दी सफ़ेद ना हो, लंबे समय तक काले घने मजबूत ऐसे ही बने रहें, हेयर लॉस ना हो, तो आपको नेचुरल शैम्पू ही यूज़ करना चाहिए। अभी आप देख सकते हैं ऑयलिंग करने के बाद मैं सिर्फ नेचुरल शैम्पू का ही यूज़ करती हूँ। 4-5 साल हो गए सिर्फ नेचुरल शैम्पू का मैं यूज़ करती हूँ। बाल बहुत अच्छे हो गए हैं, काले भी हैं और घने भी हो गए हैं, मैंने नोटिस किया हुआ है। तो इस नेचुरल शैम्पू को लगा के मैं 3 घंटे छोड़ती हूँ, फिर नॉर्मल वाटर से हेयर वॉश कर लेती हूँ। बाल बहुत अच्छे से क्लीन हो जाते हैं और बालों में कमाल की शाइन भी आती है। तो आपको इस प्रोसेस को फॉलो करना है, फिर देखिएगा आपका बाल जल्दी झड़ेगा भी नहीं और काफ़ी लंबे समय तक आपके बाल काले रहेंगे। प्रीमेच्योर तरीके से अगर सफ़ेद हुए हैं बाल, वो भी वापस से काले हो जाएंगे।
मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे एक बहुत ही पावरफुल सी रेमेडी शेयर की है जो आपके बालों को स्पेशली रिग्रो करने का काम करती है। बालों को रिग्रो करने में ये मिनॉक्सिडिल जितनी ही पावरफुल है, लेकिन मिनॉक्सिडिल की तरह इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, सिर्फ आपके बालों को अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। अगर आप अपने बालों की थिकनेस को इंक्रीज करना चाहते हैं तो इस रेमेडी का यूज जरूर करिएगा। अगर आपने इस वीडियो को मिस कर दिया है तो यहाँ पे क्लिक करके अभी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो ये थी मेरी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी मेहनत को अप्रिशिएट करने के लिए लाइक करिएगा, जहां जहां आप शेयर कर सकते हैं मेरी वीडियो को शेयर करिएगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।